गुड मॉनिंग डेर स्ट्रेंट माइसेल फिपल कुमार प्रेवा असिस्टेंट प्रॉफेसर इन जोलोजी गॉवर्मेंट पीजी कोलेज दौसा बीएसी थार्ड इयर जोलोजी के अंदर एकोलोजी जो अपनी बुक है उसके अंदर हम कल वायू प्रदूशन के बारे में प हमें प्रभावित करता है उसके संदर में आज हम बात करेंगे जैसे कि हमारे विवेक के अनुसार भी लिए हम बात करें तो वायू प्रदूशन के बारे में हम लोग इतना पढ़ चुके हैं कि जो चीजे मैं आज के वीडियो में बताऊंगा मैं सोचता हूँ कि आपके मान इसके अंदर एसे ड्रेंग अम लिए वर्सा एक्चुली क्या होता है कि सल्फर डायॉकसाइड कार्बन डायॉकसाइड एवं नाइट्रोजन डायॉकसाइड ये सारी गैसे आपस में मिलकर जब इनके कर्ण वाताण के अंदर सस्पेंडेड रहते हैं तो उससे में जो वास वास्प होती है उस वास्प में जलकी जो वास्प है उस वास्प के साथ ये मिलकर कार्बनिक अमल और नाइट्रिक अमल कर निर्मान कर लेते हैं जो ही वर्सा होती है अचा तीनों ही अमले हैं अर्थात जो वर्स इनकी पीएच होगी वो सामानी पीएच से कम होती है अर्थ जो भी फोणा है, दोनों ही उस ऐसीड के लिए वो तयार नहीं होते है और उनके सरीर पर हो प्रतिकुल असर डालती है इसके अलावा भवन मालीजे गाडियां खड़ी हैं तो गाडियों के नहीं हो रही है तो एल्यूमिनियम उसमें जंग का दिखाएगा लोहा जंग दिखाएगा आपके बहुनों को नुक्सान पहुंच रहा है यह सारे जो जितनी भी दूस परिणाम है यह अमलिय वर्सा के लिए आते हैं तता यह वहां का जो जीवजात है उस जीवजात की पारिशितिकी को बिल खुझा जाता है वहां पर एक क्रितिम घर बनाया जाता है जिसे काच घर कहते हैं इस काच घर में पौदो को रखा जाता है फल्सुरूप वहां ठंड जादा होती है तो दिन में जब सूरिय निकलता है तो सूरिय की कम तरंग दर्दी जो केड़े उस समय उसके उपर की तरंग देर्द कि की रिने उनसे प्रसारित होंगी फॉल्च रूप वो गेट बंद कर दिया जाता है उपर की जो चत है न वो बंद कर देता है फॉल्च रूप वो पोदे एक गर्म वातवन के अंदर रहते हैं सेम यही प्रकार अमारे प्रकरती के अंदर वातवन के अंदर चलता है सुरे सी आने वाली किने जब पृत्वी की सत्या पर घिरती है वायू मंडल के माध्यम से तो फ़ल्च रूप दूसरी तरंगदेर्द बनती है उच्छ तरंगदेर्द अब ये तरंगदेर्दे वापि लोटकर प्रत्वी पर ही रह जाती है फल्चुरूफ जो प्रत्वी का तापमान है वो इंक्रीज हो रहा है इसका बेस्ट एक्जामपल आपको यदि हम देखें तो जो यह दुरूविय प्रदेश है या आर्कटिक है या अंटार्टिका है तो वहाँ पर जो ग्लेशियर है व जो समुंदर का तट है वो तट लगातार बढ़ता जा रहा है इस प्रकार हम देखते हैं कि ग्रीन आउस एपक्ट की वज़ए से प्रत्वी का तापमान लगातार बढ़ता जा रहा है इसे ही ग्लोबल वार्मिंग भी कहते हैं विर्स्वेबोमंड लिए तापन समश्या फ फोटो केमिकल इसमोग फोटो केमिकल इसमोग के बारे में यदि हम बात करें तो आप लोग देखते होंगे कि सर्दियों के मौसम में कोहरा जमता है जिसको पर फोक कहता है फोक जो होता है कोहरा ये कोहरा आपने देखा होगा चलो वो तो सर्दियों के मौसम की बात है अब या बादल टाइप की सनचना आपको सड़क पर देखने को मिलेगी फल्तुरूप उसके फल्तुरूप आपकी आँकों के अंदर एलर्जी का कंसेप्ट आएगा अच्छा अभी लेटेश्टे अपने बात करते हैं तो अभी आपने दस एक मैने पहले दिल्ली का पड़ा होगा कि दिल्ली एक गैस चेंबर बन गई है फल्तुरूप क्यों क्योंकि वहां का जो वायूमंडल था उसमें प्रदूसकों की मात्रा इतनी जादा हो गई कि दिल्ली के निवासियों को वहां सांस लेना भी दुरबर हो गया फल्तुरूप वहां के जो ततकालिन मुख्यमंत्री है उन्होंने कई प्रियोग अपना है उन्होंने ओड इवन कार का भी कंसेप्ट चलाया था कि बैप्रदूशन कम से कम हो सके और वानों को बंद किया उसके अंदर केटेगराईजिशन किया कि एक निश्चित समय के बाद के वानों को मार्ग पे चलनी के अनुमति प्रदान नहीं की जाएगी आटे दुवारों का लाइसेंस निरस्ट तक कर दिया गया था तो इस प्रकार जो फोटो केमिकल समोग बनता है ये समोग प्रियाप्त नमी जब रहती है वाताओन के अंदर प्रदूशको प्लस सूर्य के प्रकास के साथ मिलकर एक फोटो केमिकल समोग का निर्मार करते हैं नेक्स्ट है ओजोन चिद्र या ओजोन परत का विलगन देखिए हमारे स्टेटो स्पेर में ओजोन गैस होती है ये सूर्य से आने वाली पराबैंगनी विक्रणों को वहीं पर रोक लेती है ताकि वो प्रत्वी पर ना आए यदि वो पराबैंगनी विक्रणे परत्वी पर आती है तो इसके फल्सरों हमारे सरीर में तवचा का कैंसर इसकीन के कैंसर लंक्स का कैंसर फैपडो इन सभी प्रकार की विमारिया होती है अब ओ क्या रहा है वर्तमान में जो गैस प्रियूक्त हो रही है सबसे ज़्यादा CFC क्लोरो फ्लोरो कार्बन इनके जो ऑक्साइड है ये उपर जाकर ओजोन परत को नुपसान पहुचा रहे हैं जो ही ये पराबैंगने विकेडों के संपर्थ में आते हैं इनसे क्लोरीन मुक्त होती है और क्लोरीन ओजोन गैस को तोड़नी का कारिय करती है अंटार्टिका के उपर एक विशाल छिद्र भी देखा गया है जो इस बात का बिल्कुल गोतक है कि आने वाले समय में यदि ये प्रदूशन नहीं रोका गया तो इसी प्रकार से ओजोन परत में छेद हो जाएगा और सूर्य से आने वाली पराब्यागनी विक्रिंड है जो कि अभी तक ओजोन परत के द्वारा रोकी जा रहे थी वो नश्ट हो जाएंगी और वो सीधे मनुष्य को प्रभावित करेंगी वायू प्रदूशन के ये तो मैंने आपको environmental effect बताए थे कि इनसे environment में जो बड़े परिवर्तन हो रहे है वो हम देख पा रहे हैं अब next हम देखते हैं कि वायू मंडल में जो जीव जात है या मनुष्य है इस मनुष्य पे वायू प्रदूशन का क्या प्रभाव हो रहा है यदि मानो स्वास्त पर प्रदूशन की बात करें तो मानो स्वास्त पर आप देखिए सबसे पहले मैं बताऊं वायू प्रदूशन का सबसे easy है allergy का आपने देखा होगा कई लोग dust से allergy show करते हैं गर में साफ सपाई होती है तो dust उड़ी उड़ने के साथी उनका छीक आना चालो हो जाता है आँके कुचरना चालो हो जाता है आँके कुचरते कुचरते आँके लाल हो जाती है और inail में बहुत दिक्कत आती है एक दम में से पूरा सिस्टम गड़बडा जाता है तो ये वायू प्रदूशन का सबसे यका यकवाला पैडाम है जो आपको हातो आती मिल जाएगा इसके अलावा लंग से जो है ब्रेथ हम जो सांस ले रहे हैं यदि हम गलत वायू के अंदर हैं तो हमारा जो इनैल हम कर रहे हैं ये सीधे सीधे हमारी लंग्स को एफेक्ट करेगी फल्च रूप हमें लंग कैंसर भी हो सकता है दमा आपने देखा होगा कई लोगों में अस्तामा की बीमारी होती है दमा की चलते ही उनकी सांस उखणने लग जाती है अब जो ही वो ऐसे वातवन में जाएंगी ये ऐसे वायू मंडल में जाएंगे तो वो सीधे सीधे अस्तामेटिक का काम करेगी यदि मैं आपको वायू प्रदूशन की बारे में बताऊं तो मौतों का कारण जो रहता है ब्रॉंकाइटिस है, MP सीमा है, स्वसन एलर्जी है तता फैपड़ो वरिदे की बिमारिया है इसी में मैं आपको एक भारत की गठना के बारे में तोड़ा सा बताणा चाहूँगा दो-तीन दिसंबर 1984 गोपाल के अंदर मिठाइल आइसो साइनेट का जो स्रावन हुआ था मेरे अंदाज से आप लोगों को सबों को पता होगा इसमें एक बड़ी संख्या में लोगों की मौत हुई थी Union Carbide Factory थी जिसका मालिक अमेरिका का था उस फैक्टरी के अंदर एक टैंक के अंदर से रिशा हुआ इसमें जो मिठाइल आइसो साइनेट गैस थी ये गैस उस कोलोनी के अंदर चारो तरफ फैल दे जो लोग रात को सो रहे थे वो सोते ही रह गए उनको जगने का भी अवसर प्राप्त नहीं हुआ फल्चरूप सुबह जब देखा तो चारो तरफ को उरामी को उराम मचा था मेरी पीपीटी के स्लाइड में आप वो चितर देख पा रहे होंगे बहुती रिदय विदारक है हम देख नहीं सकते कि कितनी मोते हुई थी किस प्रकार से चोटे चोटे बच्चे जो रात को सोते थे हो सोते रह गए मवेशी बड़े-बड़े गाई भैस जो भी इस गैस के संपर्ग में आया वो रात को वही का वही शान्त हो गया आलाकि रिदय विदार रखे लेकिन क्या करें वायो प्रदूशन का हमारा टॉपिक है और यदि बोपाल की यदि मैं बात नहीं करूँ तो यह पूरा नहीं होगा इसी के अलावा आप देखिए विदेशों के अंदर जैसे रूस है तो रूस में एक बायोटिक वेपन बनाने का कारखन है वहाँ पर एंथ्रेक्स जीवाणू से कोई बायोवेपन तयार किया जा रहा था यह एंथ्रेक्स जीवाणू गलती से वातावन में रिलीज हो गया रिलीज होने के साथ ही वहाँ पर जितने भी लोग थे वो सब खतम हो गए अब मैं और तो क्या बात करूँ COVID-90 की बात कर लें कोरोना वाइरस का भैलने का एक प्रकार वायू प्रदूशन भी है आप बार-बार सुनदे हो सोचल डिस्टेंसिंग रखो फिजिकल डिस्टेंस एक मेटर की दूरी बना के रखो किसी के संपर्ग में मत आओ अब वो वायू में भी उड़ रहा है तो वायू में उड़ता हुआ COVID-90 का जो वायरस है वो आपके संपर्ग में भी आच सकता है इस प्रकार वायू प्रदूशन की माध्यम से हम कई प्रकार से रोक ग्रस्त हो सकते हैं इसी में एक करम में एक बीमारी का नाम है एसबेस्टरस एक पदार्त होता है जो कि ताप और विदूत का प्रतिरोधी होता है जितने भी जैसे बिजली के स्वीच वगरा होते हैं उनके अंदर एसबेस्टरस को प्रियोग किया जाता है यह हमें कदानों से मिलता है अब उस खदान में काम कर रहे है स्रमिक जब इसके लगातार संपर्ग में रहते है तो इनके फैंपड़ों के अंदर कैंसर हो जाता है इस कैंसर को कहते हैं मीजो थिलियोमा मीजो थिलियोमा जो कैंसर का प्रकार है यह एसबेस्टरस रोगियों के अंदर ज़्यादा देखने को मिलता है इसी में एक क्रमोरस सिलिकोसिस सिलिका की खड़ानों में काम कर रहे हैं जितने भी मजदूर होते हैं उनकी फेंपडों के अंदर जो कैंसर होता है वो सिलिकोसिस कंसेप्ट के अंतरगत आता है ये तो हो गए मानव स्वास्त के बारें बात अब मैं कहूं कि गरेलू आयो प्रदूशन जिसमें हम रह रहे हैं लेकिन उसके बारे में हमको बिल्कुल भी पता नहीं है आप अपने घर के अंदर यह दे हम बात करें तो मकान के अंदर का हम paint करवाते है spray, polish नहीं polish हो चाए, spray की polish हो कोई सिर्फ पॉलिश ले लीजे आप मैंने कोई अगरबत्ती जलाया मैंने कोई कच्वा चाप जलाया मैंने कोई डियो चडगा ये सारे elements उस कम्रे के अंदर वायू के अंदर विदमान रहते हैं जो ही आप इनके संपर्क में आएगे तो संपर्क में आने के साथ ही आप भी उनसे संगर्मित हो जाएगे जैसे मान लीजिए काला हिट मच्छर है काला हिट को मैंने छड़क दिया मैं यहीं बैटा हूँ तो मेरे बैटने के साथ साथ वो काला हिट भी मेरे सरीर के अंदर एं जाने में हम घर में रहते हुए भी वायू प्रदूशन का सिकार होते रहते हैं जैसे रसोई घर के अंदर चूला जलाया पूजा घर के अंदर पूजा के लिए हमानम कर रहे हैं तो वो भी एक वायू प्रदूशन का सुरूत है तो कई कंसेप्ट हैं जो हम हमें पता भी नही से दो विदी लौ के द्वारा हमें बारत के इंदर परियावन संदक्षण अधिनियम 1881 के तहट परियावन से वायू प्रदूशन को रोगताम करने के लिए प्रियास किये गए जैसे मैं आपको बता दू आप लोग मोटर साइकल वगरा खरीते हैं तो इस समय जो बीए सिक्स रेंच चल रही है आप सुनते हैं बीए सिक्स एक इस प्रकार का मोडल है जिसमें कार्बोरेटर ही नहीं है सीधा यह उसको लिंक किया गया है यह गाड़ी प्रदूशन फैलाएगी इसके जो पहमाने हैं वह बहुत अच्छे हैं ताकि वाइव प्रदूशन कम से कम हो सके दूसरा आप ने देखा होगा फोर विलर के अंदर पी उसी होती है पॉलिशन अंडर कंट्रोल तो पॉलिशन अंडर कंट्रोल का भी वह काम है तो यदी आप इसके जाए या इसका कम से कम प्योग किया जाए तो इस प्रकार से अंतर पर उस फैक्टरी के मालिक से बात कर सकते हैं कि आप अपनी जो माफदंड उन माफदंड़ों को सुधारो तता इसमीं फेल्टर का समावेश करो जिससे प्रयावन प्रदूशन कम से कम हो नेक्स्टर स्रोथ का विलगन करके यदि कोई फैक्टरी है वो शेहर के अंदर लग रही है तो हम उसको कोईसिस करेंगे कि आप यहां से आइसोलेट होकर कहीं बाहर चले जाओ ताकि कम से कम और भी नीतों जो जीवजात है वो उसके संपर्क में कम आए इस प्रकार आज हमने वाईू प्रदूशन के प्रभाव देखें वाईू प्रदूशन के प्रभाव के साथ ही मैंने आपको विस्तार से इसके बारे मं जान करी दी मैं उम्मिद करता हूँ कि आपको बहुत अच्छे सम्झ में आओगा thank you thank you very much